बीनम्यों ने पार्ट वन परिक्षा फॉर्म भरने की तिति गोशित कर दी है जो भी एस्टुडेंट 2019 में बीनम्यों के अंदर गत आने वाले किसी भी कुलेज में एडमिशन करवाई थे तो यह जोई की परिक्षा फॉर्म पार्ट वन का भर सकते हैं चाहे आठ सो सैंसो या कोमर्स हो यानि बीएस्सी पार्ट वन बीए पार्ट वन या बीकॉम पार्ट वन की एस्टुडेंट परिक्षा फॉर्म भर सकते हैं यहां पर आप देख सकते हैं कि ओफिसियल जोई की लेटर जारी कर दिया गया है निजेसा नुसार सुचित किया जाता है कि असना तक पर परिक्षा फॉर्म भर सकते हैं उसके बाद जब आप परिक्षा फॉर्म भर देंगे तो कोलेज वाले जो है कि इनवर्सिटी में बिना बिलम सुल्क के साथ 6 जनवरी तक सभी छात्रों का परिक्षा फॉर्म जमा करेंगे उसके पस्चात यहां पर देखिए कोड़ा है कि म बिलम सुल्क मात्र 200 रुपिये देखिए बिलम सुल्क क्या है मात्र 200 रुपिये दिनांक छो जनवरी से ले करके आठ जनवरी तक बिना बिलम सुल्क के साथ भर सकते हैं उसके पस्चात यहां पर देखिए जब बिलम सुल्क के साथ फॉर्म भराएगा तो उसके बाद यहा करके 9 जनवरी से 9 जनवरी को जमा करेंगे और उसके बाद परिक्षा के संभावित तिती जो है कि 19 जनवरी से पार्ट वन की एकजाम आईजित की जाएगी इसके बाद यहां पर देखिए महावधियाले में यू-m-i-s द्वणा उपलब्द कराई गई नमंकन सुची के अधार मानकर ओफ-लाइन माधियम से आइसीयार परिक्षा परपत्र में परिक्षा परपत्र भढ़ाये जाए और उसी आइसीयार परिक्षा परपत्र से पंजियन परपत्र भी त्यार की जाएगी साथ ही चात्रों से परिक्षा परपत्र भरवाना चाहेंगे तो देखिए आप पहले जाकर के कोलेश से पंजियन ले लिजिए और उसी पंजियन को देखकर करके आपको परिक्षा फ़ॉर्म भरना है जो सब उसमें सब्जेक्ट होगा तो आपने किलियर जान लिया है यहाँ पर कि आप 23 जिसमबर से ले करके 5 जनवरी तक भीना फाइन के साथ भर सकते हैं अब फाइन के साथ 6 जनवरी से ले करके 8 जनवरी तक भर सकते हैं तो यह काफी बड़ी खबर है इस वीडियो को अधिक से दिख लाईए जो छात्र इसका ओफिस्यल लेटर चाहते हुआ कहां स्पर स्टार्ट सर्प मतमेटिक्स इनको जैसे ही ट्रस करेंगे प्यज जैसे ओपन होगा इसके अंदर में आपको जैकी मिल जाएगा ओफिस्यल